हेलो दोस्तों आज मैं आनीता सिंग आजादी के कविता जो कि किसानों के लिए लिखा गया है मैं वो पढ़कर आपको सुनाना चाहता हूँ वो लिखती है कि मैं हर बार धर्ती का सीना चीर बीज बोता हूँ चाहे कड़कती धूब बारिस की बूंदे हूँ या फिर पूस की रात मैं उसे बच्चे की तरह सोता हूँ मैं किसान हूँ मुझे अनदाता कहा जाता है खुद का भूखा पेट रख कर दूसरों का पेट भरता हूँ फिर भी हर बार कर्ज में दब कर कफन में सोता हूँ मैं हर बार सियासत में जोकर की तरह होता हूँ कृसी परधान देश में भी किसानों का ये हाल रूटी कपड़ा फटा पड़ा है और रो रहा सारा जीवन जाने कितने छोड किसानी सेहरों में धक्के खाते हैं पर खुसी की बात तो ये है कि वो भी दो वक्त की रूटी खाते हैं मैं किसान हूँ अन्न का भगवान हूँ फिर भी खुसाल जीवन से अंजान हूँ मांग रहा हूँ हक अपना मैं जो है अधिकार वही क्या मैं भी किसान हूँ हाँ हाँ मैं भी किसान हूँ बंजर भूमी में खोद कर अपने स्वर्ट उगाया बंजर भूमी में खोद कर जिसने स्वर्ट होगाया प्यासी भूमी को सीच कर जिसे हरा भरा बनाया फिर भी वो हर बार करज में डूबा कफन में सोता है क्या किसी प्रधान देश का किसान ऐसा होता है एक काम्याब इंसान की काम्याबी को हर कोई कॉपी करता है लेकिन उसमें जो काम्याबी की कोहिनूर हासिल करने के लिए सूरा चान का गोल बना कर सालो साल पिया था ये प्रेम को समझने के लिए सिर्फ प्रेम कहानिया और करताएं पढ़ने की जरुरत नहीं है मैंने देखा है मा को चाई में चीनी कम डालते हुए और पापा को उनकी चाई की तारीफ करते हुए मैंने देखा है